सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है रोहित कुमार, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। कल हमने छोटा सा ट्रेलर डाला था और पूरा वीडियो बना नहीं पाए थे, रिकॉर्ड नहीं कर पाए थे। अभी हमने सोचा है कि फिर से एक बार वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं और फिर से शुरू करते हैं यहाँ पे कि क्या कर रहे हैं हम। तो पहले बात कर लेते हैं कि हम यहाँ पे करने क्या वाले हैं। तो पॉलिटेक्निक एंट्रेंस का एग्ज़ाम हुआ था 2019 में, ठीक है, 2019 में हुआ था। तो उसका जो पेपर था उसका सॉल्यूशन कई वीडियोस में मिल चुका है भाई। यूट्यूब पे आप सर्च करेंगे तो बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, बट मैं यहाँ पे अलग तरीके से बात करने वाला हूँ। उनमें कुछ ट्रिक्स भी यूज़ करूँगा क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, कुछ बेसिक मेथड भी यूज़ करूँगा। आपको पूरी तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा कि क्या क्या होना चाहिए। और बस चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या हम कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास जो प्रश्नावली है, जो क्वेश्चंस हैं, वो हमने देखिए इसका पीडीएफ हमने आपको प्रोवाइड करा दिया था। कम्युनिटी पोस्ट में कम्युनिटी एक पोस्ट डाली थी जहाँ पे इसको लिंक हमने दिया था, जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं उस पेपर को। यहाँ पे हमने क्वेश्चंस को लिख लिया है, उसका सॉल्यूशन दिया है लिख करके, और बातें करते चलेंगे कि कैसे कैसे इसको हल करना है। तो क्वेश्चन पहले से शुरुआत करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चंस होने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि घनाभ का आयतन आपको दिया गया है यहाँ पे x cube plus minus seven x plus six हो तो घनाभ की सबसे बड़ी भुजा क्या होगी। तो यहाँ पे सबसे बड़ी भुजा कौन सी होगी ये हमें चेक करना है। विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं, पहला विकल्प दिखाई दे रहा है यक्स प्लस थ्री, और दूसरा विकल्प विकल्प है इनमें से कोई नहीं, और तीसरा है यक्स माइनस वन, और चौथा है यक्स माइनस टू। अगर हम यहाँ पे विकल्पों की बात करें तो तीनों विकल्प जो दिए गए हैं, तीन विकल्प, चौथा वाला इनमें से कोई नहीं को छोड़ देते हैं, तो तीनों विकल्पों में सबसे बड़ा कौन सा दिखाई दे रहा है? जहाँ पे हमको प्लस किया गया है यानी x प्लस थ्री दिया गया है वो सबसे बड़ा है, क्योंकि x माइनस वन कर दिया तो छोटा हो गया मान, और यहाँ पे तो और भी छोटा हो गया। तो सबसे बड़ी भुजा क्या हो सकती है? पहला विकल्प हो सकता है। बट यहाँ पे ये इसका गुणनखंड बनेगा कि नहीं बनेगा, इसको हम चेक करने के लिए x की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पे सोल्यूशन हमने कैसे किया है, यहाँ पे देखेंगे तो हमने क्या किया है, x plus three equal to zero किया है, तो यहाँ से x बराबर माइनस थ्री मिल गया, जो कि हमने यहाँ पे उठा के बहु जो अपना बहुपद दिया था उसमें रखा है। तो x क्यूब की जगह पे x की जगह पे माइनस तीन रख दिया, उसका क्यूब हो गया, फिर यहाँ पे सात गुणे माइनस तीन प्लस सिक्स हो गया है। हल किया है तो तीन त्रिक नौ त्रिक सत्ताईस, यहाँ पे माइनस सत्ताईस मिलेगा, क्योंकि माइनस को जब तीन बार गुणा कराया जाता है तो माइनस में ही मिलता है।
और यहाँ पे सात तरीके इक्कीस दोनों लोग माइनस में थे तो प्लस हो गया और प्लस छः है, इक्कीस छः सत्ताईस हो जाएगा प्लस में और माइनस सत्ताईस तो है ही, दोनों कट के हो जाएंगे कितने, ज़ीरो हो गए हैं यहाँ पे। और ये इसका एक शून्यक है और इसका एक गुणनखंड होगा जो ऊपर एक्स प्लस तीन दिया गया है। तो ऐसे में ये क्या होगा, इसका गुणनखंड जब है तो इसकी सबसे बड़ी भुजा ये हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे हमने पहले संभावना व्यक्त की है क्योंकि हो सकता है इससे भी बड़ी हो जाए कोई भुजा, लेकिन हमको यहाँ पे जो विकल्प दिए गए हैं इनमें से यही सबसे बड़ा है, इस वजह से यही सही होगा। बाकी अगर आपने तीसरा और चौथा विकल्प चेक किया तो वो भी इसके शून्यक हो रहे हैं, यानी गुणनखंड हो रहे हैं, यानी कि ये भी इसके भुजाएं होंगी, ठीक है। बाकी तीसरा और चौथा जो विकल्प दिया है वो भी भुजाएं होंगी, पर सबसे बड़ा कौन सा है जिसके साथ प्लस था, एक्स प्लस थ्री था, तो वो आपका उत्तर हो जाएगा। तो पहला विकल्प सही हो गया। कैसे हुआ आपने देखा, समझा, जान लिया। अब दूसरे प्रश्न पे हम आ जाते हैं। द्विघात समीकरण, अभी तक हमने तीन घात वाले एक बहुपद की बात की थी, अब द्विघात समीकरण की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, एक द्विघात समीकरण के मूल क्या हैं आपको दिया गया है। पहला वाला मूल दिया गया है चार प्लस रूट सेवन बटे दो और चार माइनस रूट सेवन बटे दो। तो ऐसे में समीकरण क्या होगा, द्विघात समीकरण को निकालने का जो सूत्र होता है वो होता है कौन सा, यहाँ पे हमने लिख करके रखा है, हम वहीं पे दिखाते हैं क्या मुझबानी बताना। आप यूँ देखिए, यहाँ पे हमने सूत्र लिख कर रखा है जहाँ पे मिलता है x square minus plus minus alpha, यानी शून्यकों का योगफल गुणते यक्स दिया जाता है, प्लस अल्फा बीटा बराबर जीरो किया जाता है। अल्फा बीटा का मतलब हो गया शून्यकों का गुणनफल। तो यहाँ पे शून्यकों का योगफल और गुणनफल को हमने ऊपर बड़े आराम से निकाल लिया है। क्या निकाला है, अल्फा प्लस बीटा बराबर, दोनों चीज़ों को प्लस में करके रखा है। अभी क्या है कि नीचे वाली गिनती बराबर है तो हमने एक बार दो लिख दिया और ऊपर चार चार जोड़ करके आठ हो जाएगा, क्योंकि चार चार जोड़ करके आठ हो गया और सात प्लस माइनस में था इस वजह से कट गया। तो प्लस माइनस सात और प्लस सात दोनों कट जाएंगे तो चार चार आठ हो जाएगा। आठ को जब दो से भाग करेंगे तो चार मिल जाएगा। तो यानी शून्यकों का योगफल कितना मिल गया, चार। योगफल की जगह अल्फा प्लस बीटा की जगह चार रखेंगे, यानी इसकी जगह पे क्या रखा जाएगा, चार रखा जाएगा। और अल्फा इंटू बीटा यानी कि गुणनफल ज्ञात कराते हैं। तो गुणनफल में क्या हो जाएगा, नीचे वाले गुणा हो जाएगा दो दूनी चार, ऊपर वाले में देखिए चार प्लस अंडर रूट सात है, चार माइनस अंडर रूट सात है, तो यहाँ पे वर्गांतर का सूत्र लग रहा है। क्या बनेगा, चार का वर्ग बन जाएगा सोलह और अंडर रूट सात का वर्ग बन जाएगा सात, सोलह में से सात गया कितना बचा, नौ बच गया। तो ये हो गया गुणनफल। अब इन्हीं चीज़ों को यहाँ पे रख देना है, तो बड़े आराम से हमने यहाँ पे रख दिया है, चार रख दिया है, यहाँ पे नौ बटे नौ बटे चार रख दिया है। अभी यहाँ पे बटे में चार है, बटे में चार हटाना है तो सभी में चार से गुणा करा देना है। यहाँ पे चार आ गया, यहाँ पे चार चौक सोलह हो गया, यहाँ से चार हट गया। तो ये जो हमको मिला है यही हमारा हल है। अगर हम विकल्प में चेक करें तो चार एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स प्लस नौ, तो चार एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स प्लस नौ ये कौन सा विकल्प हो रहा है, सी वाला विकल्प सही हो रहा है, और कोई तो विकल्प नहीं सही है, ठीक है, बस यही अकेले सही है, ठीक है। तो ये रहा है करेक्ट आंसर। उम्मीद है समझ में आया होगा। बहुत ज़्यादा आसान सवाल थी, कोई भी बड़ी चीज़ नहीं थी।
अगले सवाल पे हम चलते हैं। सवाल है कि दो समांतर रेखाओं three x plus four y minus six बराबर ज़ीरो, ये पहला समीकरण है। दूसरा समीकरण six x plus eight y plus seven equal to zero दिया गया है। बीच की लंब दूरी आपसे ज्ञात करने का कह रहा है। अब ये दो, दो रेखाएं हैं, दो, दो रेखाओं के समीकरण हैं, इनके बीच की लंब दूरी का जो सूत्र होता है ये आपका एक अलग से चैप्टर में हो जहाँ पे आपको लंब रेखाएं खींचना, समांतर रेखाएं खींचना बताता है, उसकी दूरी, ये सारी चीज़ें वहाँ पे सिखाई गई हैं, बताई गई हैं। तो यहाँ पे हम इसके जो फार्मूला है उसको देखेंगे। तो भाई फार्मूला क्या होता है इसका, जब लंब भी, जब भी दो रेखाओं के लंब बीच की जो लंब दूरी है या फिर बीच की दूरी है अगर वो निकालना है तो फार्मूला बन जाता है डी बराबर, देखिए मॉड लगाया जाएगा, ये मॉड है, यानी कि मॉड का मतलब यही होता है कि यहाँ पे जो भी आप हल कीजिए अगर उसका मान माइनस में भी मिलता है तब पर भी आप प्लस ही लेंगे, ठीक है। तो C one minus C two रखना है और under root A square plus B square. अब ये सी और सी टू क्या है और ए स्क्वायर बी स्क्वायर क्या है, तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे समीकरण में देखेंगे तो तीन और चार क्या है, ये ए बी है, छः और आठ क्या है, ए बी है, और ये जो छः दिखाई दे रहा है माइनस छः और यहाँ पे माइनस सात, यही सी वन और सी टू हैं। बट यहाँ पे एक चीज़ जो समझ में आती है वो ये है कि तीन और चार और छः और आठ बराबर नहीं हो रहे हैं। बट एक चीज़ है कि अगर हम समीकरण एक में दो से गुणा करा देते हैं तो दो तिहाई छः हो जाएगा और चार दुनिया आठ हो जाएगा, यानी इक्वल में हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने वही चीज़ को कराया है। तो पहले समीकरण में क्या कर दिया है हमने, दो से गुणा कर दिया ताकि ये छः एक्स प्लस आठ वाई बराबर माइनस बारह होगा। तो यहाँ पे छः एक्स और आठ वाई, छः एक्स और आठ वाई जो दूसरे समीकरण के साथ है वो बराबर दिखाई दे। जब ऐसा दिखाई देगा तो यहाँ पे ये बारह जो हो गया और जो सात हो गया ये सी वन और सी टू हो गया। तो यहाँ पे सी वन और सी टू रखते हैं। हमने सेवन को सी वन माना है, बार माइनस बारह को सी टू माना है ताकि थोड़ा सा अच्छा समझ में आए, मतलब ठीक ठाक रहे। तो यहाँ पे माइनस माइनस प्लस सात माइनस देखिए C minus C one minus C two होता है तो सात माइनस माइनस बारह हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो सात प्लस बारह बराबर उन्नीस हो जाएगा और नीचे छः स्क्वायर प्लस आठ स्क्वायर रख दिया है। अब क्या होगा, ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला है, बहुत ही आराम से छः छः छत्तीस हो जाएगा और आठ अठाई चौंसठ हो जाएगा, जोड़ने पर सौ हो जाएगा, सौ का वर्गमूल दस हो जाएगा, ऊपर बारह नौ उन्नीस हो जाएगा, यानी उन्नीस बटे दस जो मिल जाएगा। ये इतनी इकाई इन दोनों के बीच की दूरी हो जाएगी। अगर हम यहाँ पे विकल्प में देखना चाहें तो हमें पहला ही विकल्प मिल जाता है करेक्ट, ठीक है, उन्नीस बटे दस जो मिल रहा है पहला ही विकल्प सही हो जा रहा है। आपको यहाँ पे फार्मूला याद रखना है, फार्मूला याद रखेंगे तो बहुत जल्दी ही आप आंसर प्राप्त कर लेंगे। और इससे संबंधित और भी फार्मूले कई चीज़ें होती हैं जहाँ पे आपको ये समझना होगा। देखिए वैसे ठीक है, यहाँ पे चैप्टर आपने पढ़ा होगा तो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, कई सारी चीज़ें उसमें दी गई हैं, ठीक है। आगे चलेंगे हम और भी क्वेश्चंस को देखेंगे, जैसे कि हमारे पास है चौथा नंबर क्वेश्चन, वहाँ पे भी चल रहा है।
तो ये रहा चौथा नंबर क्वेश्चन। क्या कहा गया है? कहा गया है त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच हो तो इनका परिमाप और उनका परिमाप कितना है, एक सौ चौवालीस सेंटीमीटर है। देखिए भुजाओं का अनुपात दिया गया है और परिमाप दिया गया है, उसका क्षेत्रफल हमसे पूछा जा रहा है, त्रिभुज का क्षेत्रफल हमसे पूछ रहा है। अब अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें कि भुजाओं का अनुपात तीन चार और पाँच जो हो रहा है ये त्रिकोणमिति में पाइथागोरस थ्योरम को सिद्ध करता है, यानी एक समकोण त्रिभुज के बारे में कुछ कहना चाहता है। पर ये तो भुजाओं का अनुपात है, तो क्या ये भुजाओं के असल मान के एक्चुअल मान के बराबर हो सकता है? मे बी पॉसिबल हो सकता है। यहाँ पे इसका परिमाप एक सौ चौवालीस जो दिया गया, अब यहाँ पे भुजाओं का अनुपात जो दिया गया तीन चार और पाँच, इन सभी के साथ में यक्स लगाएंगे तो हमको मिल जाएगी भुजाओं के मान। तो हमने यहाँ पे क्या किया है, तीन चार और पाँच के साथ तीन एक्स चार एक्स और पाँच एक्स रख लिया। इन दोनों को जोड़ें, इन तीनों को जोड़ेंगे तो आपके परिमाप के बराबर हो जाएगा। क्यों परिमाप के बराबर होगा? क्योंकि कोई भी त्रिभुज हो, कोई भी त्रिभुज हो, इसका परिमाप क्या होता है, तीनों भुजाओं का योगफल होता है। तो तीनों भुजाओं की योगफल बराबर एक सौ चौवालीस कर दिया है, तो इनको जोड़ने पर हो जाएगा कितना, बारह एक्स। बारह एक्स से जब हम बारह से एक्स एक सौ चौवालीस में भाग देंगे तो एक्स बराबर कितना मिल गया, बारह मिल गया। तो एक्स की वैल्यू हमको कितनी मिल गई है, बारह मिल चुकी है। और इसी एक्स की वैल्यू को अगर हम यहाँ पे रख देते हैं तो हमको भुजाओं के मान मिल जाते हैं। बारह तिहाई छत्तीस, बारह चौका अड़तालीस, बारह पंजे साठ। तो यहाँ पे तीनों भुजाएं मिल गई हैं। अब यहाँ पे इसके क्षेत्रफल को निकालने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका क्या है, अगर हमको तीनों भुजाएं मालूम हैं तो हम हीरोन का सूत्र लगा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने लगाया है। जहाँ पे हमको एस बराबर निकालना होता है, यानी उसका अर्ध परिमाप निकालना होता है। अर्ध परिमाप क्या होता है, A plus B plus C by two, यानी कि तीनों भुजाओं का योगफल बटे दो। और परिमाप तो आपको एक सौ चौवालीस दिया ही था, उसका आधा कर दीजिए तो एक सौ चौवालीस का आधा बहत्तर यहाँ पे रख दिया जाएगा। साथ में हीरोन के सूत्र बराबर क्या होता है, थीटा जो यहाँ पे डेल्टा बनाया हमने, ये त्रिभुज के क्षेत्रफल को रिप्रेजेंट करता है। उसके बराबर होता है under root S, S minus A, S minus B, S minus C, under root पूरे में लगा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे पेन नहीं चली है हमारी, तो ये पूरे में लगा रहेगा। तो ये चीज़ रहेगी और यही सूत्र, सूत्र पे हमको चीज़ों को रखना है, यानी इनके मान को रखना है। तो सबसे पहले बात तो यहाँ पे अपना एस का मान बहत्तर रख देते हैं, दूसरा का एस माइनस ए यानी कि एस में हम छत्तीस को घटा देंगे, बहत्तर में छत्तीस को घटाएंगे छत्तीस मिलेगा। और फिर बहत्तर में अपना दूसरी भुजा मिली थी क्या, अड़तालीस मिली थी, और फिर साठ मिली थी। इन सभी को तीनों को बारी बारी से घटा करके यहाँ पे रखा है। रखने के बाद इसका गुणनखंड करके हमने यहाँ पे इसका वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल निकालने के बाद यह यहाँ पे पूरा गुणनखंड किया है, ठीक है, गुणनखंड किया है। गुणनखंड करने के बाद इसका जब वर्गमूल निकल गया तो उसका यहाँ पे जो गिनतियाँ मिली उसको गुणा कर देने के बाद हमको क्या मिल गया, हमको इसका क्षेत्रफल मिल गया है आठ सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। बहुत ही आसान तरीका है।
दूसरा हमने बात की थी यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम काम कर रहा है, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम को यहाँ पे हमने पहले ही बताया था कि तीन चार पाँच है, तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम काम कर रहा है। बट हम हमने ये सोचा कि थोड़ा सा चेक कर लेते हैं कि कहीं गुणा में ऐसा दिक्कत तो नहीं होती है। तो भाई जो साठ, छत्तीस और अड़तालीस मिला था, यहाँ पे भी पाइथागोरस थ्योरम क्या करता है, काम करता है। इसका मतलब क्या है कि जो भी अनुपात आपको पहले से दिया है तो आपको हीरोन का सूत्र लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। आप उसमें बहुत इसमें गुणा भाग ज़्यादा हो रहा है और आपको ये पाइथागोरस थ्योरम भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भुजाओं का अनुपात क्या हो रहा है कि वो पहले ही जो दिया है पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार दिया गया था, तो ये जब गुणा करने के बाद मिला कि ये भी उसी के अनुसार ही रहेगा, यानी समकोण त्रिभुज ही बनाएगा, ठीक है, ये रहेगा स्थिति है। तो हम एक बटे दो आधार गुणते ऊंचाई बड़े आराम से रख सकते हैं और यहाँ पे हम कैसा ट्रिक अपना सकते हैं वो थोड़ा सा देख, देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे यक्स का मान तो निकाल लिया, इतना करेक्ट है। उसके बाद भुजाओं का मान निकाल लिया, ये भी करेक्ट है। तो जो सबसे बड़ी भुजा होती है वही तो अपना कर्ण होता है, सबसे बड़ी भुजा ही अपना कर्ण होती है। तो सबसे बड़ी भुजा को हमको यहाँ पे छोड़ देना है, बाकी दोनों भुजाओं को आधार और लंब मान लेना है और एक बटे दो आधार गुणते ऊंचाई के हिसाब से यहाँ पे रख देना है। एक बटे दो आधार गुणते ऊंचाई के हिसाब से रख देना है, गुणा भाग करा देना है, वही गिनती मिलनी चाहिए और मिलेगी भी, ऑब्वियस सी बात है, वही मिलना चाहिए। तो क्षेत्रफल जो हमको आ, थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था तो वो थोड़ा सा आसान हो जाएगा जब हमारा पाइथागोरस थ्योरम काम कर रहा होगा तो। तो भाई समझ में आया होगा आई होप. अभी आगे चलेंगे और कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे, जैसे कि हमारे पास पांचवा क्वेश्चन है, वो देखेंगे क्या कहा जा रहा है इसमें। क्वेश्चन है, एक लंबवृत्तीय बेलन का आयतन दिया गया है, बेलन का हमको आयतन दिया गया है, वो कितना दिया है, चार सौ अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। बेलन की हमको त्रिज्या दी गई है, उसका वक्र पृष्ठ क्या होगा ये हमसे पूछा जा रहा है। विकल्प ये आपके पास तीन है और ये चौथा जो पहला वाला जो विकल्प दिया गया है इनमें से कोई नहीं दिया गया है, तो कोई बात नहीं है। हम यहाँ पे आयतन का सूत्र लगाएंगे। आयतन चूँकि हमको दिया गया तो आयतन का सूत्र पाई आर स्क्वायर एच हमने लगाया, तो क्या हुआ, तो आर का पाई से पाई को कैंसिल कर दिया क्योंकि दोनों में पाई हमको दिखाई दे रहा था, ठीक है। तो हमने पाई से पाई को कैंसिल कर दिया और उसके बाद आर की वैल्यू जो सात दी थी तो हमने सात रख दिया, तो एच बराबर यहाँ पे मिल गया। अब यहाँ पे देखिए कि सात से कट रहा है, ये गिनती चौंसठ मिल रहा है, एक सात से तो कट गया, ये चौंसठ मिल गया, लेकिन दूसरा वाला जो सात अपने पास था उससे नहीं कट रहा था, तो ये हमने बटे में छोड़ दिया। हमने दशमलव में बदलने की कोई जहमत नहीं उठाई, भाई मुश्किल बढ़ाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो दशमलव में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी हमको वक्र पृष्ठ निकालना है। तो वक्र पृष्ठ बराबर क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। तो हमने यहाँ पे टू रख दिया, पाई रख दिया, आर का मान सात रख दिया, एच का मान जो चौंसठ बटे सात में मिला था वो रख दिया, सात से सात कैंसिल हो गया, चौंसठ यहाँ पे मिल गया, पाई का मान बाईस बटे सात रख दिया और यहाँ पे हमको ये पूरे हिसाब से ये इतना सब कुछ मिला है।
अब ये जो वैल्यू है अगर आप गुणा भाग करोगे, सात से भाग कर रहे हो, तो ये जो पूर्णांक मिल रहे हैं इनमें से कोई भी पूर्णांक आपका आंसर नहीं आने वाला है। बाकी आप गुणा करके भाग करके देख सकते हो, दशमलव में कोई इसके आसपास भी नहीं आएगा। इस वजह से हमने यहाँ पे मान लिया है कि इसका जो उत्तर होगा कोई नहीं होगा। ठीक है, बात को समझ लिया आपने कि क्या हो रहा है हिसाब। यहाँ पे पूरे सूत्रों को अप्लाई किया, हल करते गए, आखिर में वक्र पृष्ठ जब निकालने की बारी आई तो इन तीनों विकल्पों में से कोई नहीं मिल रहा। हमने गुणा भाग कराने की ज़्यादा बहुत ज़्यादा कोशिश नहीं की, बाकी आपको करा लेना चाहिए, दशमलव में नियर अबाउट पहुँच जाना चाहिए, क्योंकि कई बार विकल्पों में ऐसा होता है कि जो उसके लगभग में दिया है, जैसे कि चार सौ, यहाँ पे दो सौ उनसठ आपको दिया है, ठीक है, दो सौ उनसठ दशमलव कुछ वहाँ पे उत्तर मिलेगा तो आपको दो सौ उनसठ लगा देना होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ऐसा भी थोड़ा सा नियर अबाउट देना है, देता है तो थोड़ा सा मेहनत कर लेना है, दशमलव में बदल लेना है। अगर इनमें से कोई नहीं आ रहा है तो इनमें से कोई नहीं लगा देना है, बाकी तो सब कुछ आपको समझ में आया है। तो यहाँ पे वक्र पृष्ठ और जो क्षेत्रफल है, आयतन है, उसका आपने सूत्र याद रखना है, ठीक है, ऐसा ना हो कि आप भूल जाएं। अब छठे सवाल पे चलते हैं। छठा सवाल क्या है, यहाँ पे दिया गया है यदि a बराबर four x plus one upon x है, ठीक है, यदि a बराबर four x plus one upon x दिया है तो a plus one upon a की वैल्यू क्या होगी, यह मान क्या होगा। टोटल चार विकल्प दिए हैं और इनमें से कोई नहीं भी साथ में दिया है। तो सबसे पहले तो हमने a बराबर जो लिखा था वही हमने लिख लिया और यहाँ पे बटे में एक लगा के तिरछा गुणा करा के नीचे नीचे गुणा करा के ये हमने लिख लिया जो उसकी वैल्यू है बटे में प्रॉपरली। उसके बाद वन अपॉन ए का मान निकालने के लिए इसी गिनती को उल्टा करके हमने लिख लिया, ठीक है, इसी गिनती को हमने उल्टा करके लिख लिया है। देखिए ये चार एक्स चार एक्स स्क्वायर प्लस वन ऊपर था तो हमने नीचे लिख लिया, एक्स नीचे था तो एक्स को ऊपर लिख लिया, तो ये बटे में हिसाब ऐसे कुछ बनता है। अब यहाँ पे दोनों का प्लस निकालना था तो हमने बड़े आराम से जोड़ दिया, जोड़ने के बाद नीचे का गुणा कराया, तिरछा गुणा कराया और हल करते आगे चले गए। आगे जब गए तो यहाँ तो कुछ पहुँच गए हैं। अब यहाँ पे हमको इसका गुणनखंड कुछ समझ में नहीं आ रहा है, यानी कि इसका कोई फैक्टर हो पाए ऐसा पॉसिबल नहीं हो पा रहा था इस वजह से। और जब यहाँ पे हमने विकल्प में देखा तो ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा है भाई, कुछ कट ही नहीं रहा है, कुछ जा ही नहीं रहा है, तो हमने मान लिया कि इसका विकल्प सही उत्तर क्या होगा, इनमें से कोई नहीं। तो भाई देखा आपने कि कैसे इस भी विकल्प का उत्तर इनमें से कोई नहीं आ गया। तो ये थोड़ी बहुत रहती हैं चीज़ें जिनमें जिनमें आता रहता है, और ये जहाँ पे कोई नहीं आता है ना वो सबसे ज़्यादा फ्रस्ट्रेट करता है कि भाई खोदा पहाड़ निकला चूहा वो भी मरा हुआ, मतलब ये हालात हैं।
अब सातवें सवाल पे चलते हैं। यहाँ पे क्या कहा गया है कि पृथ्वी अपनी कक्षा नहीं सॉरी अक्ष पर घूमते हुए एक चक्कर पूरा करने में 24 घंटे लगाती है, यानी 24 घंटे में एक पूरा चक्कर पृथ्वी, मतलब जिसके वजह से दिन रात होते हैं, ठीक है। पृथ्वी है अपनी धुरी पर, अपनी धुरी पर 24 घंटे में एक पूरा चक्कर लगा लेती है और यहाँ पे हमको निकालना है तो वह तीन घंटे बीस मिनट में कितना कोण घूमेगी। विकल्प इनमें से दिखाई दे रहे हैं, हमको यहाँ पे कोण बताना है कि कितना कोण घूमेगी। तो भाई स्थितियाँ कुछ यूँ रहेंगी सवाल को हल करने की कि 24 घंटे यानी एक चक्कर पूरा लगाने में से 24 घंटे का समय लगता है, ठीक है। 24 घंटे बराबर हमने कह लिया एक पूरा चक्कर बराबर 360 अंश। अब कोई छोटा सा बिंदु हो, छोटा सा वृत्त हो या फिर कोई बड़ी सी पृथ्वी हो, सबके लिए एक चक्कर का मतलब 360 अंश ही होता है। तो एक चक्कर यानी 24 घंटे बराबर 360 अंश, 24 में 60 से गुणा कर दिया तो हमको मिल गया है 24 गुणे साठ मिनट बराबर 360 अंश, ठीक है। यहाँ पे बस 60 से गुणा करके घंटे को मिनट में कन्वर्ट किया है। अभी यहाँ पे एक मिनट का मान निकालने के लिए 24 को नीचे भेज दिया, 24 गुणे साठ को हमने नीचे भेज दिया। काटने पीटने के बाद थोड़ा बहुत काटा पीटी की है। क्या काटा है, जीरो से जीरो को काटा है, छः छः छत्तीस कर दिया, छः चौक चौबीस कर दिया, एक बटे चार हमको क्या मिल रहा है, ये एक बटे चार अंश मिल रहा है। ये कितना अंश, पृथ्वी एक बटे चार अंश एक मिनट में घूमती है, यानी एक मिनट जो बीता उसमें पृथ्वी एक बटे चार अंश घूम जाती है, ठीक है, एक अंश का चौथा भाग। ऐसे में अब हमको ज्ञात करना है कि तीन घंटे बीस मिनट में वो कितना चलेगी। तो भैया तीन घंटे और बीस मिनट में हम, हम एक देखिए एक मिनट में एक बटे चार, तो दो मिनट में दो गुणते एक बटे चार, तीन मिनट में तीन गुणते एक बटे चार, ऐसे ही बढ़ता जाएगा। इसी वजह से एक बटे चार में हमने गुणा कर दिया है टोटल तीन घंटे बीस मिनट से, और तीन घंटे बीस मिनट को हमने मिनट में कन्वर्ट कर लिया है। तो जहाँ पे तीन घंटे को हमने साठ से गुणा कर दिया तो छह त्रिक अठारह, एक सौ अस्सी मिनट मिल गए, और बीस में जब जोड़ दिया तो दो सौ मिनट मिल गए हैं। और ऐसे में जब चार सौ गुणा कराया, एक बटे चार सौ गुणा कराया है तो हमको क्या मिल गया, एक बटे चार गुणते दो सौ, चार से काट दिया तो यहाँ पे पचास मिल गया। तो हमको कितना मिला, पचास अंश घूमती है, यानी तीन घंटे बीस मिनट में कितना अंश घूमती है, पचास अंश घूमती है। और मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि एक घंटे में कितना अंश घूमती है, ये आप कमेंट करके बताइए। तो भाई यहाँ पे क्वेश्चन आपको समझ में आया है, पचास अंश आपको उत्तर भी मिल गया। अगर आप विकल्प मिलाएंगे तो आपको दूसरा वाला विकल्प भी सही हो जाता है। चलो शुक्र है इसमें इनमें से कोई नहीं सही नहीं हुआ है, बहुत अच्छी बात है। इनमें से कोई नहीं भी कभी-कभी सही हो जाना चाहिए, अच्छा लगता है। अब अगले प्रश्न की बारी है, देखते हैं कि अगला प्रश्न कहा गया है कि यदि एक के सॉरी ठीक है, यदि घन की भुजा 6 सेंटीमीटर हो तो घन का विकर्ण क्या होगा।
घन की भुजा 6 सेंटीमीटर हो तो घन का विकर्ण क्या होगा? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा आंसर है भाई। घन के विकर्ण का जो फॉर्मूला होता है वो होता है ए रूट थ्री, बस इतना सा बात। भुजा आपको 6 दी गई है तो छः रूट थ्री कर दीजिए, उत्तर हो गया। और कुछ भी यहाँ पे नहीं करना है। अगर घन के विकर्ण के बारे में आप जानना चाहते हैं तो भाई फिगर देखो, घन का विकर्ण ऐसा होता है भाई, ये रहा आपके पास एक घन, क्या हो गया, ये एक घन हो गया। इस भुजा, इस बिंदु से इस बिंदु को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसको कहा कहते हैं विकर्ण। और ये जो विकर्ण होता है इसकी वैल्यू अगर हमको निकालनी है तो ए रूट थ्री होती है। ए क्या है, इसकी एक यहाँ पे भुजा हो गई, ठीक है, एक भुजा हो गई है तो इसका विकर्ण क्या हो गया, ए रूट थ्री हो गया है। तो यही रहा इस क्वेश्चन का आंसर। अब अगले प्रश्न में हम चलेंगे। अगला प्रश्न और भी आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे हमको क्या दिखाई दे रहा है, कहा जा रहा है समीकरण y power two upon three minus two y power one upon three equal to fifteen. तो इसके क्या है, हल कौन से होंगे, इनमें से कौन से हल होंगे, चार विकल्प टोटल दिए गए हैं। अब यहाँ पे देखिए ये जो है घाते के रूप में जो घात बटे में दी गई है, इसको समझ पाना, सोच पाना, जान पाना थोड़ा सा मुश्किल होता रहा है हमेशा से। पर इसका आसान तरीका क्या है कि ये जो बीच वाला हिस्सा दिखाया गया है इसी को आप यक्स के बराबर मान लेंगे, जैसा कि हमने यहाँ पे माना है। अब दोनों पक्षों को वर्ग करेंगे तो इधर क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा, ये देखिए जब स्क्वायर करेंगे तो जब घात पर घात हो तो घात में घात का गुणा हो जाता है। तो y की घात एक बटे तीन है और उस उसके ऊपर एक घाते दो है, तो जब इनका गुणा करेंगे तो क्या मिल जाएगा, दो बटे तीन। यहाँ पे जो हमको रखना था उसके बराबर मिल गया है, कितना, y की घात दो बटे तीन के बराबर क्या मिल गया हमको, यक्स स्क्वायर मिल गया। बस सिंपल से बात है। अब चीज़ों को यहाँ पे उठा उठा कर रखना हम शुरू कर देंगे, बहुत ही आसान तरीके से हमको आंसर मिलना शुरू हो जाएगा। जहाँ पे y के पावर टू अपॉन थ्री था वहाँ पे हमने एक्स स्क्वायर को रख दिया है। जहाँ पे टू, जहाँ पे y के पावर वन अपॉन टू था वहाँ पे एक्स रख दिया है, यानी टू एक्स मिल गया। और पंद्रह जो उधर था हमको हमने इस बार उठा लाया, तो यहाँ पे क्या हो गया, इतना सारी चीज़ें हमको दिखाई दे रही हैं। यहाँ क्या दिखाई दे रहा है भाई, क्या दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है x square minus two x minus fifteen is equal to zero. तो अब हमको करना है इसका गुणनखंड, यानी गुणा करने पे कितना मिले पंद्रह, जोड़ने पर कितना मिल जाए दो। तो पा-, पाँच तिहाई पंद्रह कर देंगे, पाँच में से तीन घटाने पर दो हो जाता है, पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा। तो बस इतना सा काम हो गया है। अब आगे वाला जो हिस्सा बचता है वहाँ से हम कर लेते हैं कॉमन। क्या कॉमन लेंगे, क्या कॉमन लेंगे, यक्स को कॉमन लेंगे तो यक्स जब कॉमन लेंगे तो यक्स माइनस पाँच मिलेगा। दूसरे हिस्से में जब हम कॉमन लेंगे क्या तीन, तीन दिखाई दे रहा है, तीन कॉमन लेंगे तो यक्स माइनस पाँच हो जाएगा। दोनों हिस्सों में यक्स माइनस पाँच को निकालेंगे तो यक्स प्लस तीन बचेगा। ये इसका गुणनखंड हो गया। जब इसका गुणनखंड हो गया, जब इसका गुणनखंड हो गया तो अब यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ से इसकी वैल्यू निकालना शुरू करते हैं। यक्स माइनस पाँच बराबर जीरो हो गया, यक्स बराबर पाँच हो गया, यक्स के बाद वो यक्स का जो मान हमने माना था वाई पावर वन अपॉइंट टू वो रख देना है। तो यहाँ पे जो घाते एक बटे दो है, जब पक्ष उस पार जाएंगे, उस पार जब जाएंगी तो उलट जाएंगी, घाते तीन हो जाएंगी। हमेशा याद रखिएगा, तरीका याद रखिएगा, यहाँ पे जो होने वाला है वो चीज़ याद रखिएगा। यहाँ पे हो क्या रहा है कि y की पावर वन अपॉन थ्री है इक्वल टू फाइव है। जब y का मान हमको निकालना होगा तो ये घातें जब पक्षांतर करती हैं, केवल घात को उधर भेज रहे हैं तो बट उलट जाएंगी, यानी कि घातें तीन बन जाएंगी। या आप इसको दूसरे तरीके से समझ सकते हैं कि हमने दोनों पक्षों में कर दिया है घातें तीन, मतलब दोनों पक्षों में घातें तीन कर दिया है, जिसकी वजह से यहाँ पे देखिए घातें तीन करने की वजह से एक बटे तीन, तीन कट गया, यानी y की घात एक बची है और यहाँ पे पाँच की घात तीन बच गई। पाँच की घात तीन बराबर पाँच पाँच पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो गया है और यहाँ पे y की वैल्यू कितनी मिल गई, एक सौ पच्चीस मिल गई। एक आंसर ये मिल गया है। दूसरा आंसर हम यहाँ से निकालेंगे, x plus three equal to zero हो रहा है तो x बराबर माइनस थ्री मिल जाएगा और वहाँ पे फिर से y की वैल्यू, x की वैल्यू क्या रख देंगे, y power one upon three रख देंगे। थ्री उधर जाएगा तो घाते तीन बन जाएगा और यहाँ पे y के बाद तीन तिरिक का नौ तिरिक सत्ताईस मिलेगा। चूँकि हमारे पास माइनस थी और घाते तीन हो रही थी, इस वजह से कितना मिल जाएगा, माइनस सत्ताईस मिल जाएगा। तो आंसर क्या मिल रहा है, प्लस एक सौ पच्चीस और माइनस एक सौ, माइनस सत्ताईस। तो अगर विकल्प में अगर मिलाना चाहेंगे तो यहाँ पे हमको कौन सा विकल्प सही मिल रहा है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं सी वाला विकल्प हमारा सही है, यही हमारा आंसर है। अब आगे का जो प्रश्न है सवाल नंबर दस, ये बहुत ही ज़्यादा आसान है क्योंकि यार ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे चक्र चतुर्भुज बना, त्रिभुज बना, वृत्त बना। अच्छा, मुझे इसलिए भी अच्छा लगता है क्योंकि यार सामने वालों को समझ में नहीं आता है इसमें क्या हो रहा है, कैसे करें, और मैं इसमें देखते ही उत्तर बता दिया करता था, मतलब बहुत मज़ा आता था। अभी भी ये बहुत अच्छा लगता है। फ़िलहाल यहाँ पे दिया क्या गया है, मैं तो क्वेश्चन भी नहीं पढ़ता था, क्वेश्चन देख करके केवल ये फिगर जो, तो इसमें ये जो फिगर बनाई, जो भी फिगर बनाई, बस यही फिगर देख करके मैं क्वेश्चन भी पढ़ लेता था, मतलब क्वेश्चन का आंसर भी दे देता था, यानी क्वेश्चन और क्वेश्चन का आंसर दो के दोनों ही आपको इसी फिगर में मिल जाएंगे। ठीक है, मैं कैसे करता हूँ ये देखिए, ध्यान से समझिए बात को। देखो भाई, फिगर बना है, फिगर में यहाँ पे एक्स वैल्यू दिखाई दे रहा है, यहाँ पे वाई दिखाई दे रहा है, यानी एक्स और वाई के वैल्यू पूछ रहा होगा। क्वेश्चन भी आप पढ़ सकते हैं और कुछ क्वेश्चन में थोड़ा लंबा भी दिया गया होता है, जिसमें दिया गया था कोण डी बराबर 120 है, कोण सी बराबर 130 है, तो ये सारी चीज़ें आपको लिख करके भी देता है। बाकी आसान सी चीज़ है, छोटी सी बात है, यहीं पे बड़े आराम से देख सकते हो। अब यहाँ पे देख लो भाई, जो भी चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज किसे कहते हैं, ऐसा चतुर्भुज जिसके सभी शीर्ष जो होते हैं वो वृत्त के परिधि पर होते हैं, वृत्त पर होते हैं। ऐसे में ए बी सी डी क्या है, वृत्त पर है, तो ये चक्रीय चतुर्भुज है। जब चक्रीय चतुर्भुज हो गया तो सम्मुख कोणों का योगफल कितना बन जाता है, 180 बन जाता है। सम्मुख कोणों का योगफल कितना बन जाता है, 180 बन जाता है। यानी 130 और एक्स को जोड़ोगे तो 180 बनेगा, एक्स बराबर 180 माइनस एक सौ तीस हो जाएगा, यानी एक्स बराबर कितना मिल जाएगा, 50 मिल जाएगा। तो एक्स बराबर 50, एक्स बराबर 50, ये दो सी और ए में दिया गया है। और y की वैल्यू हम कहाँ से निकालेंगे, इन दोनों को जोड़ने पर 180 होना चाहिए, यानी y बराबर एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस होना चाहिए। 180 में 120 को घटाओगे कितना मिल जाएगा, 60 मिल जाएगा, यानी y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 60। ये दोनों मिल रहा है सी वाले विकल्प में, यानी सी वाला विकल्प क्या हो गया, सही हो गया है।